पुद्ध जा रहे हैं अपने शत्रु के घर में अपना राशी परिवर्तन बुद्ध कर रहे हैं और बुद्ध की शत्रु राशी करक राशी जो कि चंद्रदेव की राशी है उसमें बुध स्वयम प्रवेश कर रहे हैं अब प्रश्ण ये आता है कि बुध जब अपनी शत्रु राशी करक राशी में प्रवेश करेंगे तो क्या फल लेकर क्या आएंगे बुध का ये जो गोचर हो रहा है ये आप सभी के लिए कहां पर सावधानी बरतने के संकेत लेकर क्या आया है या फिर शत्रु राशी में जाना कोई सौगाते भी लेकर क्या आया है जिहां आपको सौगातें भी हैं, जरूरी नहीं कि बुद्र शत्रु राशी में जा रहे हैं, तो वस आपको परिशान ही करने वाले हैं कहीं पर आपको सौगातें भी देंगे और यही बात मैं आपको आज विस्तार से समझाऊंगा अलग अलग राशियों के आधार पर समझाऊंगा मेश लेकर मीन तक जो भी आपकी राशी है उस राशी के आधार पर आप समझें तो समय को जाया ना करते हुए हम आगे बढ़ते है लेकिन उसके पहले एक बात समझ लीजिए कि यदि आप मेरे रेगिलर विवर से तो इस बात को जानते होंगे कि मेरे जो राशी फल होते हैं वो चंद्र राशी पराधरित होते हैं उसकी वज़य क्या है उसकी वज़य यह है कि शाष्ट्रों के नुसार यदि केवल कुंडली चंद्र राशी को ही लगन मान करके बनाई जाती है और चुकि यह सारवजिनिक गणना है इस वज़य से चंद्र राशी पराधरित है शाष्ट्रों अब आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले मेश राशी के बारे में बात करते हैं यदि आपकी राशी मेश है तो भ ये बढ़ते हैं तो आपको भी लगेगा कि मैंने जीवन में शत्रों का निर्मान हो रहा है इस इसलिए हो सकता है आपको ये लग सकता है, ऐसा भी हो सकता है, कि वाद विवाद बने, मतभेद बने, वाद विवाद बने, तो ऐसे स्थितिया, ऐसे हालाद भी निर्मित हो सकते हैं, इस बात का ज़र आप ध्यान रखें, मैनत बढ़ने वाली है, आपको ये लग सकता है, यार पहले जो कम मैनत अब मैंट में ये बढ़ चुकी है और हो सकता है कि उसके बदले में उतना मिल नहीं रहा है तो ऐसे श्थितियाभी निर्मित हो सकती है मेनद ज्यादा करना भाग दौड ज्यादा होना और उसकी वजह से तनाम की स्थिति भी ज्यादा बनना तो मुझे यहाँ पर नज़राता है तो आपके लिए मेश-राशी के लिए कहना चाहूंगा हला कि बुद्ध्ध जो है वह मेश-राशी के भी शातु आ통 वह है और करकराश्य जिसमें बुद्देव प्रवेश कर रहे हैं, उनके भी शत्रू कर रहे हैं, तो बुद्देव मेश राशी के लिए आप बिल्कुल भी सौगात लेकर के तो नहीं आए हैं, कहीं न कहीं तनाव, चिंता या मदबेद, मन, मुटाव या भागदोर लेकर के आए हैं, गबरानी क जरूरत नहीं है, उतार चड़ाव हर किसी का जीवन में आते रहता है, यह बुद्देवता यहां से निकल जाएंगे, और उसके बाद में फिर जब अच्छे होंगे, तो निसंदे आपको उसके अच्छे पल भी मिलेंगे, तो चिंता नहीं करना, मेश के बाद वर्षव र मेहनत करना पड़ेगी, बहुत जादा भागदौर करना पड़ेगी, और उसके बदले में नहीं मिलेगा, ऐसा मैंने मौश राशिक लिए कहा था, लेकिन रूषव राशिक के बाद वर्षव राशिक मैं एक बाकु मिलेगा भी,िआपके भागे में बड़ोतरी भी होसक्त तो ये एक बहुत अच्छी बात मुझे बंती वी नजर आती है तिके किसी भी क्षेत्र में चाहे आप नौकरी करते हों, चाहे आप व्यवसाई करते हों, चाहे आप पढ़ाई करते हों, इस्टुडेंट हो चाहे आप गिरहनी हो, चाहे समास सेवी हो, चाहे राजनिती में हो और जो भी जिस भी उद्देश से आप कारे कर रहे हैं उन सारे कारियों में आपको भागदोर मेनत लगेगी लेकिन उसके बाद में end of the day या last में आपको आपके काम में success भी दिख जाएगी तो चिंटा करने की कोई भी बात नहीं है मैनत करिए और सफल बहिए कि हमले इतरा सा मंत्र आपके लिए ब्रिशम के बाद मिथौन राशी के बात करते हैं जो बुद्देव की राशी है और बुद्देव ही शतुन राशी में जा रहे हैं यहां पर बात देखिये कि मित मृतल्म राशी के लिए तो बुध्ध देव का राशी और ठाल बहु मुत अच्छा होने वाला यह जैदाद को लेकरकेवध दिवात चल रहा हूँ मुझे यहां पर आपके धन में आय में बड़ whereby जयदात में बड़ोतरी के योग बंतेव में नज़र आते हैं। एट्रेक्टिवनेस है ना दुसरों को प्रभावित करने के शम्ता वो बढ़ने वाली है आप दुसरों को बहुत अच्छी तरह से प्रभावित कर पाएंगे और खास्तों पर ये वक्त उन लोहों के लिए ज्यादा अच्छ है जो कहीं इंटर्विव देने जा रहे हैं या ज आरे में आपको सफलता देखने को मिल जाएगी तो मितुन राशी के रहे तो बहुत अच्छा है मितुन के बाद करक राशी की बात करते हैं करक राशी में ही बुद्देव आ रहे हैं इसी राशी में तो बुद्देव का राशी प्रिवर्तन हो रहा है तो करक राशी में ब त्राइं आपको इसा लग सकता है कि ज्यादा हो रही है, थोड़ा एक mental instability भी आपको लग सकती है, आपको यह लग सकता है कि चीजें उतनी favorable नहीं जा रही है, जितनी जानी चाहिए, थोड़ा एक confusing state, एक dilemma का state, दो मन, तीन मन, एक साथ होना, या चीजें समझ ना आना, उतना easy ऐसा लग सकता है, चिंता ना करें, long term की चिंता नहीं है, बुद्ध देव जो है, वो राशी परिवरतन कर रहा है 25 तारिकों, और जब 8 तारिक तक बुद्ध देव रहेंगे, तो यह 25 तारिक से 8 अगस, 25 जुलाई से 8 अगस तक का ही, यह सबस्या है, उसके अलावा कोई ब राशी के बात करें, तो खर्च के योग मुझे यहां बनते हुए नजर आते हैं, खर्च के योग भी है, और risky investment इस बीच में आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, रिस्की इंवेस्ट्मेंट बिल्कुल ना करे और यदि रिस्की इंवेस्ट्मेंट करते हैं तो लॉस हो जाएगा ऐसे योग भी मुझे बनते हुए नजर आ रहे है किसी को पैसा उधार दिया तो वो लॉस हुआ ऐसा भी हो सकता है या फिर कहीं पर पीसी से पैसा उधार लिया तो वो देने में दिक्कत आई ऐसा भी हो सकता है तो इस बात का जरूर से आपको ध्यान रखना है कि किसी को पैसा ना उधार देना है ना किसी से पैसा उधार लेना है जहां पर भी आप invest कर जा है सो समश्र कर ये यदि आप business करते हैं बिज्नस में तो investment करना ही पड़ता है लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है आप risk investment ना करें रूटिर इंवेस्मेंट्स जो है वो आप करते चलिए उसमें कोई समस्या नहीं है परिवार का साथ आपको यहाँ पर भरपूर मिलने वाला है परिवार का सहयोग आपको भरपूर मिलने वाला है और उस सहयोग उस साथ की वज़े से जो परिवारी की स्थिती है वो अच्छी रहेगी परिवारी खिस्तिती खुशहाल रहेगी खर्च ज्यादा होगा लेकिन आए भी होती रहेगी तो आए को लेकर कि चिंदा करने की बात नहीं है चीक है सी के बाद कन्या राशी की बात करते हैं तो कन्या राशी के लिए यहाँ पर लाभ में व्रद्धी होती हुई नजर आ रही है लाभ में व्रद्धी के योग है उन्नती के योग है हर्ष के योग है उत्सा के योग है सफलता के योग है खुशी के योग है और मैं तो कहूँगा कि आप के लिए यह वक्त कन्या राशी के लिए ये वक्त जो कि बुद्ध देव की ही राशी है बहुत अच्छा रहने वाला है बुद्ध देव का राशी प्रिवरतन कन्या राशी के लिए बहुत अच्छा समय लेकर के आया है पारिवारिक दृष्टिकोंड से भी अच्छा समय है परिवार का साथ दिलवाने वाला भी ये समय है परिवार के साथ रह करके परिवारिक जो एटमोस्फेर है परिवारिक सोहार्ध है परिवारिक प्रेम है उसको भी बढ़ाने वाला ये समय है तो मैं आपके लिए समय को अच्छा कहूँगा करना के बाद तुला राशी की बात करते हैं तुला राशी के लिए भी बुद्देव का राशी परिवर्तन जो कि 25 जुलाई से 8 अगस तक का हो रहा है 25 जुलाई को बुद्देव अपना राशी परिवर्तन करेंगे तो तुला राशी वाले जातक की प्रतिष्ठा में व्रद्धी ये बुद्देव करने वाले हैं लाब में व्रद्धी करने वाले हैं अच्छा लाब सिर्फ धन का ही नहीं धन का भी है लेकिन प्रतिष्ठा का भी है नाम का भी है शोहरत का भी है पारिवरिक अप्रेम का भी ह स्वास्थ का भी है मन्म शांती का भी है तो लाब। मिलेगा. अब मैं बता ही धन व्रद्धि के योग है लेकिस सपेशले यदि आप बिजनस करते है तो बिजनस में भी धन में व्रद्धि के योग यहां पर बहुत अच्छे बनते हुए नजर आ रहे हैं अलाकि नौकरी और प्रोफिशन में भी है लेकिन खास्त तरपर यदि आप बिजनस करतें तो ज्यादा अच्छे ही हो मुझे बनते हुए नजर आ रहे हैं तो तुला राशी के लिए भी कहूंगा भई 25 जुलाई 2021 को बुद्देव अपना राशी परिवर्तन कर रहे है करक राशी में और व्रिशिक राशी के लिए ये बुद्देव 25 जुलाई से 8 अगर्स तक धन में व्रद्धी करने वाले है धन में व्रद्धी करेंगे इसका सीधा सा मतलब यह है कि आप जो भी कारी करते हैं उन कारियों में आपको सफलता ही दिलवाएगी जिसे आप नौकरी करते हैं आप वेवसाइख करते हैं आप प्रोफेशनल है यदि आपके धन में व्रद्धी होरे तो सीधी बात है कि आपको सफलता मिल रही है या कहीं आपने शेयर मेर्केट में पैसे लगा करके रखा है या कोई जडात के आपी चुक हैं पैतरक संपत्ती के आपी चुक हैं तो नहीं संदे जहां धन की बात आ गई पैसों की बात आ गई अब वहाँ पर व्रद्धी भी मुझे दिखती है हाला कि एक बात और मैं पता दू कि धन में व्रद्धी होना आपकी चिंताओं को कम कर देगा तो ऐसा भी नहीं है चिंताओं तो जो है वो आपको बनी रहेंगी अतनाओं आपको बना रहेगा आने वाले पिरियज में कहीं ऐसा न हो जाए कि इस्थि आपको बनी रहेगी तो इस चिस से आपको जरा सावधारी बरतना है या दूरी बरतना है क्योंकि प्रैक्टिकली मुझे यहाँ पर आपके लिए ये वक्त बुद्धेव का राशी प्रिवरतन अच्छा दिख रहा है लेकिन mentally कहीं न कहीं आपके स्वास्त को खराब करता हुआ न जरारा है और इसकी वज़े से कहीं न कहीं पारिवारिक इस्तियां भी खराब हो सकती हैं मतभेद मनभेद की इस्तियां भी बन सकती है तो इस बात का भी आपको जरा ध्यान रखने की जरूरत है ब्रशिक राशी के बाद धरूर राशी की बात करते हैं 25 जुलाई से लेकर 8 अगस तक यह जो बुद्ध देव अपना राशी परिवर्तन कर रहे हैं करकर राशी में धरूर राशी के लिए एक सलाह तो यह रहेगी कि वानी को संभल कर इस्तमाल करें संभल कर बोलें देखिए यह वक्त जो है यदि आप कुछ कहते हैं तो हो सकता है आपकी बात को गलत ले लिया जाए या यह भी हो सकता है कि आप गलत बोल जाए दोनी बाते हो सकते हैं तो दोनों बात हुए यहां पर मुझे chances बनते हुए बढ़ते हुए निजर आ रहे हैं तो इस बात का ध्यान करते हैं चिंता की के योग भी भी बन रहे हैं हालागी आर्थिक इस्तिति अच्छी रहे कि नौकरी करते हैं website करते हैं आप business करते हैं आप प्रॉफेशन में हैं धन के द्रश्टी कौन से धन के लिए यह बात करें आर्थिक स्थिति के बात करें तो अच्छा रहेगा वक्त लेगिन आपकी बातों को गलत लिए करके फिर वाद वाद की स्थिति बने ऐसा मुझे दिखता है तो केवल आपको इस बात का ध्यान रखना है और जब बातों को गलत लिया जाएगा मैं कह रहा हूं तो कहीं न कहीं पारिवालिक मदभेद हो करके पारिवालिक माहूल जो है वो खराब हो सकता है तो इस बात के आपको ज़रा ध्यान रखना है ठीक है धरूर राशी के बाद मकर राशी की बात करें तो फट्चिशन जुलाई को जो भुद्देव करक राशी प्रवेश कर र रहे हैं, 8 अगस्त तक जो की रहने वाले हैं, यह आपके αιंबर से आपको लाब करवाएंगे, भूरह कि यदि आपके बिजनस पार्ट्नर है, आप बिजनस करते हैं, उसमें कोई आपके पार्टनर हैं कोई कोई आपके सहायक हैं उनसे आपको लाप करवाएंगे नहीं भी नहीं भी कोई पार्टनर है तो आपके अंडर में काम करने जो कर्मचारी हैं उनसे आपको लाप करवाएंगे आपके लिए एक बहुत ज्यादा मैत्पूर्ण एक सलहा यह कि आपके जो लाइफ पार्टनर है इस समय उनसे आपको राय ज़रूर लेना चाहिए आपके राइफ पार्ट अपनी पत्री या पती से आप राइज रूर लें क्योंकि राय उनका मश्वरा उनका गैडेंस आपको आगे पुरूशें आपनी पत्री से राय लें पहिला है पती से राय जिसे या रेंठ चाहिए और या लेकिन बस्त्रइन है तो सच्चे मित्रु उन से जरूरसे अब राय है उनकी भी राय आपको फलेगी आको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए जरा यदी कहीं आक कन्फिजर नेश्से रहे जहाए उन से है नजीना 2022 मजबूत बंघ शीट ऩहर पर स्वास्त के दृष्टी कोण से भी वक्त अच्छा रहेगा, तो कोई अचिन्ता के बात नहीं है, मगर के बात कुम्भ राशी की बात करते हैं, 25 जुलाई को बुद्देव जो अपना राशी परिवर्तन कर रहे हैं, ये आपके स्वास्त में कहीं न कहीं गड़बड़ी कर सकते हैं, अपने शारिरिक स्वास का ध्यान रखने की आपको ज्यादा जरूरत है, अपने शारिरिक स्वास का ध्यान रखें, हाला कि परिवार का स आज आपको भरपूर मिलेगा, पारिवारिक इस्थिती आपकी बहुत अच्छी रहने वाली है, आर्थिक इस्थिती भी अच्छी रहने वाली है, और खास तरप्रेदी आपको स्टुडेंट है, तो स्टुडेंट्स के लिए भी ये वक्त ये दौर अच्छा रहने वाला है, कई नई अपॉर्च लेटिस ओपन करने वाला है या आप कुछ किसी भी लक्ष को ले करके कोई यूजना को ले करके आगे बढ़ रहे है तो उसमें आपको सफलता दिलवाने वाला है तो सारी चीज़ें बहुत अच्छी है शारी रिक स्वास की गड़वड़ी मुझे यहाँ पर बंती पर नजर आ रही है तो आप शारी रिक स्वास का ध्यान रखे 25 जुलाई जब बुद्देव अपना राशी परिवरतन कर रहे है 25 जुलाई से लेकर के 8 अगस्त तक अपीन राशी के लिए अच्छा यह राशी परिवर्तन होगा सवगातों से भरा हुआ यह राशी परिवर्तन होगा क्षास तोर परो आपके decision making power को करने वाला यह राशी परिवर्तन होगा है आप जो सोच रहे हैं योजनाई आपने बनाई है जिस रास्ते पर आप चलना चाहते हैं, उस रास्ते पर, उस योजना पर, उस सोच पर, उस प्लानिंग पर आपको कामियाब करने वाला ये राशी प्रिवर्दन होगा। मैं आपको आर्थिक दरश्टी कोन से भी इस वक्त अच्छा देखता हूँ, शारिडिक स्वास के दरश्टी कोन से भी अच्छा देखता हूँ, मानसिक स्वास के, मैं डिसिजन मेकिंग को और अच्छा कब होगा। मानसिक स्वास के के दरश्टी कोन से भी आपध अच्छा देखता हूँ, और मीन राशी के लिए बुद्ध देव का राशी प्रिवर्दन बहुत अच्छा होने वाला है चिंता की कोई वे बात नहीं है. तो यहाँ पर हमने चर्चा कि मेश राशी से लेकर मीन राशी तक जो भी आपकी राशी थी उस राशी के आधार पर मैंने आपको समझाया कि बुद्ध देव का राशी प्रिवरतन जो कि 25 जोलाई से लेकर के 8 अगस तक 25 जोलाई को राशी प्रिवरतन होगा 25 जोलाई को बु वीडियो पसंद आता है तो प्रिजिसे से लाइक करें इसे शेयर भी करें ताकि दुसरे भी इस वीडियो का फाइंडा उठा सकें आने वाले वीडियो में आने वाले एपिसोड में फिर्म बिलेंगे तब तक के लिए आज के इस वीडियो में आपसे बिदा चाहता हूँ ठादाधेमा झाज करें और शुसरे वीडियो